नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं एक बहुत ही सुंदर हैंगिंग प्लांट के बारे में बात करूंगी जिसका नाम है Tangle heart. Tangle heart बहुत ही सुंदर हैंगिंग प्लांट है और बहुत ही आसानी से कटिंग से चल जाती है। अगर आपको कहीं भी इसकी कटिंग मिल जाए तो आप इसके बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं छोटी सी कटिंग से ही। ये प्लांट बहुत ही सुंदर लगता है अगर आप इसको कहीं भी किसी भी विंडो वगैरह पर टांग दें या फिर बालकनी में टांग दें हैंगिंग बास्केट में लगा के, तो वो जगह बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगने लगेगी। और ये प्लांट बहुत आराम से चलता रहता है, इसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती और बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाता है। आप देखिए मेरा प्लांट लगभग तीन मीटर के करीब हो चुका है और छः सात महीने में ये इतना इसकी ग्रोथ हुई है। आज हम इस प्लांट की केयर के बारे में भी बात करेंगे और इसकी कटिंग भी मैं आपको लगा के दिखाऊंगी और जो कटिंग मैंने लगाई हुई है वो भी इस वीडियो में मैं दिखाऊंगी। दोस्तों, इस प्लांट को पानी बहुत ही कम चाहिए। इसको आप एक दो दिन छोड़ छोड़ के ही पानी दीजिए, हमेशा चेक करके। इस प्लांट को अगर आप ज़्यादा पानी देंगे तो ये गल जाएगा। बहुत ही सॉफ्ट प्लांट है, इसकी पत्तियों में बहुत पानी वैसे ही भरा होता है, तो अगर आप इसको पानी ज़्यादा देंगे तो ये प्लांट पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा। तो पानी हमेशा लगभग दो दिन छोड़ के, तीन दिन छोड़ के ऐसे दीजिए, क्योंकि हम इसको धूप में नहीं टांगेंगे, छाया में ये प्लांट रहेगा। बस लाइट इसको मिलनी चाहिए। आपको इसको ऐसी जगह टांगना है जहाँ लाइट अच्छी मिले और सनलाइट ना आए। जब पुरानी हो जाती हैं इसकी पत्तियाँ तो इस तरह से पीली होकर अपने आप ही गिरने लगती हैं, ये कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। और देखिए थोड़े दिन बाद फिर से छोटी छोटी आपको नई पत्तियाँ दिख रही होंगी, फिर से नई पत्तियाँ आ जाती हैं। तो जो जैसे कि मेरा प्लांट ये बहुत लंबा हो गया है, तो जो नीचे की इतनी लंबी ब्रांच इसकी हो गई हैं तो नीचे से हरी रहती हैं, ऊपर से जो पुरानी पत्तियां हैं वो झड़ जाती हैं और फिर से देखिए नई पत्तियां आ जाती हैं। तो इस तरह से अगर आप इसमें पानी कम देंगे और इसको ऐसी जगह पर टांगेंगे जहां इसको लाइट मिलती रहे तो ये बहुत अच्छे से चलता रहेगा। इस पौधे को फर्टिलाइज़र भी बहुत कम चाहिए, साल में एक या दो बार फर्टिलाइज़र दीजिए, बस बहुत है। और अगर आप ज़्यादा फर्टिलाइज़र देंगे तो भी ये प्लांट ख़राब हो जाएगा। तो ना ही तो ज़्यादा फर्टिलाइज़र चाहिए और ना ही सनलाइट चाहिए, बहुत ही आराम से चलता रहता है प्लांट। पानी भी दो तीन दिन में अगर आप देंगे, तीन चार दिन में, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। धीरे धीरे जब ये लंबा होता जाता है इस तरह से तो और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। देखिए ये जो प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ ये मैंने लगभग दो महीने पहले कटिंग से लगाया था इसी पौधे से, और कितनी सुंदर इसकी देखिए ग्रोथ हो रही है। अभी इतना लंबा हो चुका है तो बहुत ही आराम से हम इसकी बास्केट तैयार कर सकते हैं। अभी मैं आपको इसकी कटिंग लगा के दिखाऊंगी किस तरह से हम इसकी बास्केट बनाएं।
इस बास्केट में मैंने मिट्टी कंपोस्ट मिक्स कर लिया है और अभी देखिए लंबी लंबी सी कटिंग लेनी है और इस तरह से मिट्टी पे हमें रख देनी है। इसकी जो ये ब्रांच है बस ये मिट्टी के संपर्क में आनी चाहिए। जितने भी नोड एरिया हैं वहाँ से सब जगह से रूट्स बन जाएंगी और उतनी ही ज़्यादा ब्रांचेस इसमें से निकल आएंगी। पूरी बास्केट ये फुल हो जाएगी। तो बस इस तरह से रख देना है इसको मिट्टी के ऊपर और थोड़ा सा हल्का सा ऐसे दबा देंगे ताकि सारे जो भी नोड एरिया है वो मिट्टी के संपर्क में आ जाएं। और हमारी ये कटिंग लग गई है। बस थोड़ी सी मिट्टी हल्की फुल्की सी डाल दीजिए ऊपर, ज़्यादा मिट्टी बिल्कुल भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी देखिए हम इसमें पानी छिड़क देंगे थोड़ा सा, बिल्कुल भी ज़्यादा पानी नहीं देंगे इसमें। जब भी कटिंग लगाते हैं सिर्फ स्प्रे करनी है हल्की सी, और तीन से चार दिन में इसी तरह से हम इस पर स्प्रे करेंगे बस, जब तक ये चलना स्टार्ट नहीं होती है। जब चलना स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद भी जब मिट्टी सूखे तो ही आप पानी दीजिए दो तीन दिन में। और इसको ऐसी जगह पर रखिए जहाँ इसको अच्छी लाइट मिलती रहे और सनलाइट ना आए, तो ये बहुत ही जल्दी हमारी कटिंग चल जाएंगी। अभी ये देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, ये मैंने बीस दिन पहले कटिंग लगाई थी। बीस दिन पहले इसी तरह से मैंने दो कटिंग रोल करके इसमें रखी थी और बीस दिन में ही कितनी लंबी ब्रांचेस देखिए निकल आई हैं। और देखिए कितनी सारी ब्रांचेस निकली हैं उन दो ब्रांच से ही, क्योंकि जहाँ जहाँ भी नोड एरिया है वहाँ से ये ब्रांच निकलती हैं और कितनी लंबी हो गई हैं। सिर्फ इसको बीस बाईस दिन ही हुए होंगे लगाए हुए, तो बहुत ही आराम से कटिंग से चल जाता है। अगर आपको कहीं किसी कहीं बाहर या किसी फ्रेंड के यहाँ मिल जाए तो आप कटिंग भी लाकर इसके खूब सारे प्लांट बना सकते हैं, या फिर एक प्लांट आप इसका ले आओ और उसी से आपके बहुत सारे बन जाएंगे। बहुत ही सुंदर पौधा है, जितने ज़्यादा इसके पौधे उतने अच्छे लगते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you very much.